Hare Krishna. महात्मा गांधी एक ऐसा नाम है जिसे किसी परिचय की आवश्यकता नहीं है। सत्य और अहिंसा का पुजारी जिन्होंने हमारे देश को अंग्रेज़ों से छुड़ाया था, उन्होंने हमारे देश की आज़ादी में एक प्रमुख भूमिका निभाई है। गांधी जी की माँ का देहांत उनके बचपन में ही हो गया था, इसलिए माँ के न रहने पर वे प्यार दुलार और मार्गदर्शन उन्हें मिला है श्रीमद् भगवद गीता से। वे श्रीमद् भगवद गीता को गीता मैया कहते थे। वे कहा करते थे कि जब भी मेरे क्षितिज पर निराशा छा जाती थी, तब मैं भगवत गीता को लेता था और उसका कोई श्लोक पढ़ता था, जिससे मुझे राहत सी मिल जाती थी और मैं मुस्कुराने लगता था। नोबेल पुरस्कार विजेता अल्बर्ट आइंस्टाइन को ये रिग्रेट होता था कि उन्होंने अपने यौवन काल में भगवत गीता क्यों नहीं पढ़ी। हम लोग भगवत गीता को अपने घर में लाल वस्त्र में रखते हैं और इसकी कस्में खाते हैं, इसकी पूजा भी करते हैं, पर ये गीता का यथार्थ सम्मान नहीं है। गीता का यथार्थ सम्मान तब होगा जब हम भगवत गीता को पढ़ेंगे और उसमें लिखे गए ज्ञान को अपने जीवन में इम्प्लीमेंट करें। जब भी सवाल आता है गीता पढ़ने का, तो हम कहते हैं कि हमारे पास टाइम नहीं है, जो कि कलयुग में एक चिरकाली बीमारी है। काफी लोग कहते हैं कि गीता पढ़ना तो सन्यासियों का काम है, तो उनके लिए मैं बताना चाहती हूँ कि अर्जुन एक गृहस्थ थे और उनके ऊपर काफी सारी जिम्मेदारियां थीं। उस समय वो युद्ध स्थल में खड़े थे, जहां पर वह एक महत्वपूर्ण निर्णय नहीं ले पा रहे थे। जब श्री भगवान कृष्ण ने उन्हें गीता का सार सुनाया था, तब वह उस निर्णय को अच्छी तरीके से ले पाए थे। जब अर्जुन जैसे जिम्मेदार व्यक्ति समय निकाल के भगवान से गीता सुन सकते हैं, तो हम कैसे नहीं समय निकाल सकते। और इससे भगवान ये भी बताना चाहते हैं कि अगर हम अपने जीवन का कोई इम्पोर्टेंट डिसीजन लेने जा रहे हों, तो हमें उससे पहले गीता पढ़नी चाहिए, जो हमें हेल्प करती है उस डिसीजन को अच्छी तरीके से लेने में।
तो हमें भी गीता का सम्मान करना चाहिए, जिसे पढ़ के हम अपने जीवन को सार्थक कर सकते हैं। तो आइए, आज से ही हम लोग गीता पढ़ना शुरू करें और इसकी टीचिंग्स को अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करना सीखें और एक ऐसा जीवन जिए जिसका कोई अर्थ हो और कोई उद्देश्य हो और पूर्णतया आनंद और शांति का अनुभव करें। धन्यवाद। Hare Krishna.